Hello students, Adarsh Vidya Bharati online SST class में आप सभी का पुनः एक बार फिर से स्वागत है। बच्चों, पिछली क्लास में हमने आपको वैदिक सभ्यता के बारे में बताया था। हम लोग वैदिक सभ्यता के बारे में ये जानकारी प्राप्त कर चुके थे कि वैदिक सभ्यता को दो भागों में बांटकर हम उसका अध्ययन करते हैं, एक ऋग्वैदिक काल और दूसरा उत्तर वैदिक काल। और इसके अलावे हमने आपको वैदिक सभ्यता की भाषा क्या थी, वे भारत में आकर कहाँ बसे थे, वे कहाँ से आए थे, इन सभी की काफ़ी विस्तारपूर्वक चर्चा हम इसके पहले वाले क्लास में कर चुके हैं। तो बच्चे चलिए अब हम इसी लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं और ऋग्वैदिक सभ्यता की या वैदिक सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं के बारे में और भी कई सारी जानकारियां प्राप्त करते हैं। तो चलिए सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल को। बच्चों, हमने आपको पिछली क्लास में बताया था कि ऋग्वैदिक काल को ही पूर्व वैदिक काल भी कहते हैं, है ना। चलिए, और इसके बाद हमने इसकी तिथि को भी निर्धारित किया था। इसकी तिथि कब से कब तक निर्धारित की गई है, तो इसकी तिथि को 1500 बीसी से लेकर 1000 बीसी तक निर्धारित किया गया है। यानी कि ये सभ्यता भारत में 1500 ईस्वी पूर्व में उदित हुई थी और उसके बाद जो है इसका कालखंड जो आपका रहा वो आपका 1000 ईस्वी पूर्व तक रहा। ठीक है, ऐसा नहीं था कि वैदिक सभ्यता जो है वो 1000 ईस्वी पूर्व तक थी, नहीं, इसके वाले पहले वाले खंड को, यानी कि वैदिक सभ्यता के जो पहला हिस्सा है, जो पहला खंड है आपका, ठीक है, वो आपका 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व के मध्य तक था। ठीक है, चलिए अब हम लोग इसकी व्याख्या करते हैं। ऋग्वेद के रचना काल को ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल कहते हैं। तो बच्चों, ऋग्वैदिक काल किसे कहा जाता है? तो सिंपल सी बात है कि ऋग्वेद के रचना काल को ही ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल कहते हैं। यानी कि जिस काल में ऋग्वेद की रचना की गई तो उसी काल को क्या नाम दिया गया आपका? ऋग्वैदिक काल का नाम दिया गया। और पूर्व वैदिक काल क्यों कहते हैं? क्योंकि इसकी बाद भी वैदिक काल का एक और हिस्सा है या इसका दूसरा भाग भी है। तो निश्चित है कि दूसरे वाले भाग के पहले का जो भाग है उसे पूर्व वाला भाग कहेंगे, है ना। तो इसीलिए इसे क्या कहा गया आपका यहाँ से पूर्व वैदिक काल कहा गया। चलिए अब हम यहाँ से जब भी किसी सभ्यता के बारे में बात करते हैं, किसी कालखंड के बारे में बात करते हैं, तो हम उस कालखंड के विभिन्न पहलुओं का विश्लेषण करते हैं।
यानी कि हम किसी भी सभ्यता में निवास कर रहे लोगों के विभिन्न पहलुओं का विश्लेषण करते हैं, जैसे उनके सामाजिक जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, उनकी आर्थिक स्थिति कैसी थी इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, उनकी राजनैतिक स्थिति कैसी थी और उनकी धार्मिक एवं सांस्कृतिक स्थिति कैसी थी। या हम यूँ कह सकते हैं कि वे राजनैतिक, धार्मिक, आर्थिक और सामाजिक जीवन किस प्रकार के जिया करते थे, यानी कि इन सभी परिप्रेक्ष्यों में उनका जीवन कैसा था। ठीक है बच्चे, तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ आरंभ करते हैं सामाजिक जीवन को। फर्स्ट पॉइंट, समाज चार वर्णों में विभक्त था। बच्चे, जब हमने वैदिक सभ्यता आरंभ किया था तो हमने वहाँ पर भी आपको बताया था, ठीक है, कि वैदिक समाज को या उस समय का जो समाज था आपका वह कितने वर्णों में विभक्त था आपका ऐसे, तो वह आपका चार वर्णों में विभक्त था। कौन कौन सा? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, है ना। यानी कि ये चार वर्ण में उस समय के समाज बटे हुए थे, है ना। और यही वर्ण जो है वर्तमान समय में क्या है आपका वर्ग का रूप धारण कर चुका है और उसके बाद जो है ये कई सारी जातियों में विभाजित हो गई है। ठीक है, तो देखिए आप इसे उस समय की या तो वर्णिक व्यवस्था कह लीजिए या फिर इसे ही जातिगत व्यवस्था आप कह लीजिए, लेकिन ये मुख्य रूप से कितने भागों में बटा हुआ था, तो ये मुख्य रूप से इन्हीं चार भागों में बटा हुआ था, जिसमें से सर्वोच्च स्थान ब्राह्मण को प्राप्त था। ठीक है, यानी कि सभी वर्णों में सर्वोच्च कौन थे, तो सभी वर्णों में ब्राह्मण सर्वोच्च थे। उसके बाद क्षत्रिय दूसरे नंबर पे और तीसरे नंबर पे वैश्य और सबसे अंतिम पोजीशन आपका शूद्रों को था। यानी कि हम लोग अगर कर्म से इसे सजाते हैं तो सबसे पहले कौन है आपके, सबसे पहले ब्राह्मण, उसके बाद क्षत्रिय, उसके बाद वैश्य और फिर आपके शूद्र, है ना। यानी कि समाज में सर्वोच्च स्थान जो था वो किन्हें प्राप्त था, तो वो ब्राह्मण को प्राप्त था, उसके बाद क्षत्रिय को और उसके बाद वैश्य को और सबसे नीचे शूद्र थे। तो बच्चे इस तरीके से उस समय के समाज को बांटा गया था। लेकिन यहाँ पे आप एक बात ध्यान रखेंगे कि इसके पहले, ठीक है, हम सैंधव घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ चुके हैं, पढ़ चुके हैं ना। उस समय का भी समाज आपका विभाजित था, था ना। लेकिन उस समय के समाज में ये नहीं था आपका कि ये उच्च वर्ण के हैं और ये आपके निम्न वर्ण के हैं, नहीं। व्यक्ति जिस प्रकार का कर्म करता था उसके अनुसार उसकी वर्ण जो है वो निर्धारित होती थी। तो इसका मतलब ये है कि उस समय कहीं ना कहीं ऊंच नीच नहीं थे। हाँ, सभी के कार्य जो थे वह आपके अलग-अलग प्रकार से बटे हुए थे, या यूँ कह सकते हैं कि उस समय व्यक्ति किसी भी कार्य को चुनने के लिए स्वतंत्र थे, किसी भी प्रकार के कार्य को कर सकते थे और उनके कार्यानुसार ही उनके सामाजिक वर्ण का निर्धारण होता था। तो ये सारी बातें आप अच्छे तरीके से समझ चुके हैं, लेकिन वैदिक सभ्यता में ऐसा नहीं हुआ बच्चे। वैदिक सभ्यता में आपकी वर्णिक व्यवस्था में परिवर्तन आया, लेकिन एक बात और भी आप ध्यान रखेंगे ऐसे, ये कठोरतम रूप में कब परिवर्तित होगा? तो ये उत्तर वैदिक काल में परिवर्तित होता है। हालांकि इसकी शुरुआत कहीं ना कहीं ऋग्वैदिक काल में हो चुकी थी, लेकिन ये अपने कठोरतम स्वरूप में कब पहुंचा? तो ये अपने कठोरतम स्वरूप में उत्तर वैदिक काल में पहुंचता है। परंतु बच्चे जब भी आपसे पूछा जाएगा कि ऋग्वैदिक समाज जो है आपका कितने वर्णों में विभक्तित था, तो वह आपका चार वर्णों में विभक्त था। आप इस बात को ध्यान में रखेंगे। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। परंतु उससे पहले हम थोड़ा सा यहाँ पे इन चारों वर्णों के उत्पत्ति के सिद्धांतों के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। तो बच्चे, इन चारों वर्णों की उत्पत्ति का जो सिद्धांत दिया गया है उसके अनुसार ब्राह्मण का अवतरण जो हुआ है या ब्राह्मण का उदय जो हुआ है वह ब्रह्मा के मुख से हुआ है। कहाँ से? ब्रह्मा के मुख से। ठीक है, चलिए इसके बाद आपका माना गया है कि क्षत्रिय का उदय जो हुआ है वह ब्रह्मा की भुजाओं से हुआ है। कहाँ से बच्चे? तो ब्रह्मा की भुजाओं से। वैश्यों की उत्पत्ति ब्रह्मा के जांघ से माना गया है और शूद्रों की उत्पत्ति ब्रह्मा के पैरों से माना गया है। यानी कि इन चारों की उत्पत्ति ब्रह्मा से हुई से ही हुई है, लेकिन चारों की उत्पत्ति ब्रह्मा के अलग-अलग अंगों से हुई है। तो बच्चे अगर हम लोग यहाँ से इस बात की चर्चा करें कि क्या सच में जो है आपका चाहे ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो या शूद्र हो, इनकी उत्पत्ति जो है वो ब्रह्मा के चार विभिन्न अंगों से संभव है। तो बच्चे अगर हम लोग साइंटिस्ट के दृष्टिकोण से देखते हैं तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, लेकिन सैद्धांतिक तौर पे या फिर कह सकते हैं कि धर्म के अनुसार जो है वह आपका ऐसा दर्शाया गया है कि इन चारों की उत्पत्ति जो है आपकी ब्रह्मा के विभिन्न अंगों से हुई है। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और पॉइंट नंबर थ्री की चर्चा करते हैं। पॉइंट नंबर थ्री है बच्चे, समाज का स्वरूप पितृ प्रधान था, है ना। यानी कि उस समय का जो समाज था वो कैसा था, तो वो आपका पितृ प्रधान था। ठीक, अब यहाँ से हम लोग जरा सा पितृ प्रधान का अर्थ समझ लेते हैं बच्चे। पितृ प्रधान, है ना। तो बच्चे पितृ प्रधान का अर्थ होता है पुरुष प्रधान। देखेंगे यहाँ से क्या होता है, पुरुष प्रधान, है ना। यानी कि वैसा समाज जिसमें पुरुषों की महत्वता अधिक हो, यानी कि जिसमें पुरुषों का बोलबाला हो, जिसमें पुरुषों का वर्चस्व हो। तो वैदिक काल जो था आपका, उसमें पुरुषों का महत्व क्या था? तो अधिक था, यानी कि उन्हें स्त्रियों की अपेक्षा ज़्यादा सम्मान प्राप्त था। उन्हें कई सारे ऐसे अधिकार प्राप्त थे जो कि महिलाओं को प्राप्त नहीं थे। एवं साथ ही साथ उस समय की जो सत्ता थी वह भी आपकी पुरुष प्रधान ही थी, यानी कि सत्ता जो हुआ करती थी वह पुरुषों की होती थी। ठीक है, चलिए पॉइंट नंबर फोर, समाज की सबसे छोटी इकाई कुल या परिवार था जिसका मुखिया पिता होता था, जिसे कुलप कहा जाता था। अच्छा देखिए, उस समय यानी कि वैदिक समय की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो वैदिक काल की सबसे छोटी इकाई कौन थी आपकी? तो कुल या कुल को ही आपका परिवार कहा जाता है, ठीक है। तो वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई कुल या परिवार थी, जिसका मुखिया कौन होता था? तो पिता होता था, ठीक है, जिसे कुलप कहा जाता था। इसे आप इस तरीके से समझेंगे ऐसे कि हम लोग समाज में, जिस समाज में रहते हैं, ठीक है, वहाँ पे कई सारे परिवार के लोग एक साथ रहते हैं और हम क्या देखते हैं कि उन परिवारों में जो सबसे वृद्ध व्यक्ति और ख़ासकर अगर वे पुरुष हैं तो वे ही क्या होते हैं, वही घर के मुखिया या प्रधान होते हैं, ठीक है। तो ठीक इसी तरह की स्थिति वैदिक काल में भी थी। उस समय का जो समाज था, ठीक है, तो उस समय जो के समाज में सर्वश्रेष्ठ जो थे वे पिता होते थे और इन्हें ही कुलप कहा जाता था, ठीक है। पॉइंट नंबर फाइव, स्त्रियों को उचित सम्मान प्राप्त था। तो बच्चे उस समय के काल की स्त्रियों को क्या था? उचित सम्मान प्राप्त था, ठीक है। जैसे कह सकते हैं उस समय की स्त्रियों को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था, उस समय की स्त्रियों को कहीं भी आने जाने का अधिकार प्राप्त था, ठीक है। इसके अलावा मान लेते हैं कि अगर किसी स्त्री के पति की मृत्यु हो जाती थी तो वो अपने देवर या किसी व्यक्ति के साथ में शादी करने के लिए क्या होती थी? स्वतंत्र होती थी। तो हम एक तरीके से कह सकते हैं कि स्त्रियों को काफ़ी ज़्यादा महत्व उस समय के समाज में दिया गया था और उन्हें जो उचित सम्मान होना चाहिए था वो प्रदान किया गया था। पॉइंट नंबर सिक्स, बाल विवाह एवं पर्दा प्रथा प्रचलित नहीं था। तो बच्चे आप ये भी ध्यान रखेंगे कि उस समय ना तो बाल विवाह का ही प्रथा मौजूद थी और ना ही पर्दा प्रथा ही प्रचलन में थी, ठीक है। चलिए पॉइंट नंबर सेवन, जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिलाओं को आमाजू कहा जाता था। तो बच्चे वैसी महिलाएँ जो अपने जीवन में शादी नहीं करती थी, ज़िंदगी भर अविवाहित रहती थी, उन्हें क्या नाम दिया जाता था? तो उन्हें आमाजू का नाम दिया जाता था, यानी कि उन्हें आमाजू कहा जाता था।
पॉइंट नंबर एट, भोजन शाकाहारी तथा मांसाहारी दोनों प्रकार के किया करते थे। बच्चे अब ध्यान रखेंगे कि इस समय के जो लोग थे वे भोजन किस प्रकार के करते थे, तो ये भोजन शाकाहारी तथा मांसाहारी दोनों ही प्रकार के किया करते थे। यानी कि ये शाकाहारी भी थे और मांसाहारी भी थे। लेकिन अब यहाँ से ध्यान रखने वाली बात यह है कि उस समय के अधिकांश लोग जो थे वे शाकाहारी थे। देखिए, मांसाहार का वो लोग सेवन करते थे, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है, लेकिन अधिकांशतः जो व्यक्ति थे वे शाकाहार का ही सेवन किया करते थे। ठीक है, चलिए पॉइंट नंबर नाइन, आर्यों का मुख्य पेय पदार्थ सोमरस था जो वनस्पति से बनाया जाता था। बच्चे अब ध्यान रखेंगे कि आर्यों का जो मुख्य पेय पदार्थ था वो कौन सा था, तो वो सोमरस था, है ना, और ये वनस्पति से बनाया जाता था। पॉइंट नंबर टेन, संगीत, रथ दौड़, नृत्य, चौपड़ इत्यादि मनोरंजन के मुख्य साधन थे। तो बच्चे इनके मनोरंजन के मुख्य साधन कौन थे, कौन कौन से थे, तो संगीत, है ना, यानी कि म्यूजिक, रथ दौड़ यानी कि रथ दौड़ का ये लोग आयोजन करवाते थे, विभिन्न प्रकार के नृत्य किया करते थे, और चौपड़, चौपड़ समझते हैं बच्चे, आप लोग लूडो खेलते हैं ना, ठीक है, जिसमें आपका पासा फेंका जाता है, वही प्राचीन काल में क्या था, उसे ही आपका चौपड़ कहा जाता था। ठीक है, तो इस प्रकार के खेल जो है ये लोग खेलते थे और अपना मनोरंजन करते थे, और इनमें से कई सारे खेल बच्चे आज भी प्रचलित हैं और आज भी लोग जो है इन खेलों को खेलने का कार्य करते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करते हैं वैदिक काल के धार्मिक जीवन के बारे में। तो देखते हैं बच्चे कि वैदिक समाज का धार्मिक जीवन कैसा था। तो चलिए सबसे पहले इसके तहत हम लोग पूजा पाठ के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए बच्चे, जिस तरीके से आज वर्तमान समय में सभी धर्मों में पूजा पाठ किया जाता है, ठीक उसी तरीके से उस समय के लोग भी पूजा पाठ किया करते थे, है ना। यानी कि भगवान में उनकी क्या थी, गहरी आस्था थी, उनकी गहरी श्रद्धा थी, और इसी के तहत जो है वो विभिन्न देवताओं एवं देवियों की पूजा किया करते थे। तो बच्चे आप यहाँ से इस बात को ध्यान में रखेंगे कि उस समय भी कई सारे देवी थे और कई सारे देवता थे, जिस तरीके से आज वर्तमान समय में हैं। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर बारी-बारी से समझ लेते हैं कि वे लोग किस देवता की पूजा करते थे और कौन सी देवी की भी पूजा किया करते थे। तो बच्चे पुरुष देवता में वे लोग इंद्र, अग्नि, वरुण, धौ, विष्णु, पूषण एवं अश्विनी की पूजा किया करते थे, है ना। यानी कि इन देवताओं की पूजा करते थे और ये सारे देवता जो थे वे पुरुष देवता थे। और इसी के साथ साथ ये लोग स्त्री देवियों की भी पूजा करते थे। तो स्त्री देवियों में ये लोग उषा एवं अदिति, इसके अलावा साथ ही साथ कहीं कहीं चर्चा आपका ये भी दिया जाता है कि दिन, रात्रि, संध्या, इन सभी की भी पूजा उनके द्वारा की जाती थी। अब देखिए, अब यहाँ समझिएगा कि इन सभी देवताओं में सबसे प्रमुख देवता कौन थे, यानी कि ऋग्वैदिक काल के जो ये सारे देवता हैं, इन सभी देवताओं में सर्वप्रमुख किसे माना जाता है आपका? तो इन सभी में सर्वप्रमुख इंद्र को माना जाता है। किसे बच्चे? तो इंद्र को माना जाता है। यानी कि सभी देवताओं में सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन थे? तो ऋग्वैदिक काल में इंद्र थे। और इनके लिए ऋग्वेद में 250 श्लोकों की रचनाएं की गई है, ये बात ध्यान में रखेंगे बच्चे। और इंद्र को पुरंदर की उपाधि से भी सम्मानित किया गया है, या इन्हें पुरंदर भी कहा जाता है। पुरंदर का अर्थ क्या होता है? तो पुरंदर का अर्थ होता है किला तोड़ने वाला या किला को नष्ट करने वाला, है ना। तो इस दृष्टिकोण से भी इंद्र को काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान वैदिक काल के पहले भाग यानी कि ऋग्वैदिक काल में प्रदान किया गया है। अब इसके बाद हम लोग यहाँ से बात करें बच्चे, दूसरे प्रमुख देवता जो है इस काल के वे थे आपके वरुण, है ना, और अग्नि, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण थे, ठीक है। तो इन दोनों के लिए भी काफ़ी ऋचाओं की रचनाएं जो है की गई है। चलिए अब हम स्त्री देवी के बारे में बात कर लेते हैं। तो स्त्री देवियों में उषा एवं अदिति प्रमुख थी। चलिए बच्चे, अब हम लोग आर्थिक जीवन की ओर बढ़ते हैं। आर्थिक जीवन की बात करें हम लोग यहाँ से, तो इस काल में आर्यों का प्रथम प्रमुख व्यवसाय पशुपालन एवं द्वितीय प्रमुख व्यवसाय कृषि था। देखिए बच्चे, आर्यों की जो आर्थिक स्थिति थी वह मुख्यतः किस पर निर्भर थी? तो वह मुख्यतः पशुपालन पर निर्भर थी और कृषि इसके बाद उनकी प्रमुख आर्थिक स्थिति को दर्शाता है। यह हम कह सकते हैं कि पशुपालन के बाद ही ये कृषि को प्राथमिकता देते थे। और उस समय कृषि जो है, खास करके अगर ऋग्वैदिक काल के बारे में बात करें यहाँ से, तो उस समय कृषि जो है बहुत ज़्यादा उन्नत अवस्था में नहीं थी, ठीक है। चलिए पॉइंट नंबर टू, इस काल में संपत्ति का मुख्य रूप गोधन था। अब देखिए बच्चे, इस काल में संपत्ति का मुख्य रूप किसे माना गया है? तो इस काल में संपत्ति का मुख्य रूप गोधन यानी कि गौ को माना गया है। और इसीलिए उस समय जो है गौ को अधन्या भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अधन्या, है ना। अधन्या का मतलब क्या होता है? जिसकी हत्या ना की जा सके, यानी कि गौ का वध नहीं किया जाए, ठीक है। तो इसे अधन्या पशु की श्रेणी में रखा गया था। क्यों? क्योंकि ये धन के रूप में काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता था, यानी कि ये जो है आपका ऐसे धन का एक स्वरूप था और इसी के साथ साथ जो है धार्मिक आस्था भी जुड़ी हुई थी। तो इस कारण से जो है बच्चे इस समय गोधन जो था वो आपका संपत्ति का एक प्रमुख रूप था। चलिए अब हम लोग राजनीतिक जीवन के बारे में चर्चा करते हैं। पहला पॉइंट, शासन का प्रधान राजा होता था, परंतु यह भूमि का स्वामी ना होकर युद्ध का नेता होता था। अगर हम लोग बच्चे राजनीतिक जीवन के बारे में बात करेंगे तो राजनीतिक जीवन की तरह सबसे पहले क्या देखते हैं, सत्ता के बारे में देखते हैं, ठीक है। तो देखिए उस समय जो सत्ता थी आपकी, उसमें राजा हुआ करता था, है ना। लेकिन राजा जो होता था वह सिर्फ शासन का प्रधान होता था, ठीक है, वह भूमि का मालिक नहीं होता था। जैसे कि हम लोग आज देखते हैं या आज से पचास वर्ष पहले सौ वर्ष पीछे चले जाइए, ठीक है, दो सौ वर्ष पीछे जाते हैं तो आप ये देखेंगे, ठीक है, और भी कुछ पीछे जा सकते हैं, मध्यकाल में प्रवेश कर सकते हैं, प्राचीन काल में प्रवेश कर सकते हैं। तो आप लोग वहाँ पर ये अवश्य देखते होंगे कि जो राजा होता था उसके अंतर्गत ही सारे राज्य आते थे। लेकिन इस समय जो है आपका, ठीक है, शासन का प्रधान राजा नहीं होता था, यानी कि सॉरी, शासन का प्रधान राजा होता था लेकिन वह भूमि का स्वामी नहीं होता था, ठीक है, यानी कि भूमि उसके अंडर में नहीं आती थी, बल्कि भूमि पर किसका अधिकार, तो सारी प्रजा का अधिकार होता था, ठीक है। तो वो रहता क्या था, तो वह सिर्फ और सिर्फ युद्ध का नेता होता था। यानी कि अगर मान लिया जाए किसी दूसरे कबीले के साथ में उसकी लड़ाई होती थी तो वो राजा जो है पूरे कबीले का क्या करता था, या अपने कबीले का नेतृत्व करता था, ठीक है। चलिए पॉइंट नंबर टू, प्रारंभ में यह जनता द्वारा चुना जाता था लेकिन बाद में यह पद वंशानुगत हो गया। यानी कि बच्चे प्रारंभ में ये जो राजा का पद है आपका, ठीक है, यह किसके द्वारा चुना जाता था, तो यह जो है जनता द्वारा चुना जाता था। लेकिन आगे चल कर के क्या हुआ, आगे चलकर यह पद वंशानुगत हो गया। लेकिन आप यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे कि ऐसा जो है आपका ऋग्वैदिक काल में नहीं हुआ था, बल्कि कौन से काल में ऐसा हुआ, तो उत्तर वैदिक काल में ऐसा हुआ। यानी कि ऋग्वैदिक काल में जो है राजा का चयन जनता द्वारा ही होता था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में जनता का चयन जो है प्रजा के द्वारा ना होकर यह वंशानुगत होता चला गया। यानी कि राजा का पुत्र ही या राजा का संबंधी क्या बनेगा, तो राजा बनेगा। ये सिद्धांत आपका आया और आगे का समाज जो है या आगे का राजतंत्र जो है इसी आधार पर चलता चला गया।
चलिए अब हम लोग ऋग्वैदिक कालीन प्रमुख संस्थाओं के बारे में बात करते हैं। तो बच्चे ऋग्वैदिक काल में भी कुछ प्रमुख संस्थाओं का वर्णन किया गया है। तो चलिए हम उन संस्थाओं के बारे में थोड़ा सा विस्तार पूर्वक जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से चर्चा करते हैं सभा के बारे में। सभा क्या है बच्चे? तो सभा जो थी आपकी वह श्रेष्ठ एवं संभ्रांत लोगों की संस्था थी, यानी कि समाज के जो श्रेष्ठ लोग थे, ठीक है, जो आपके इस पढ़े लिखे लोग थे, जो शिक्षित थे, जो संभ्रांत थे, जो विचारक थे, ठीक है, तो ये इन सभी को सभा के अंतर्गत रखा गया था, है ना। यानी कि इनसे मिल करके ही क्या होता था आपका यहाँ से, तो सभा का निर्माण होता था। और इस सभा का जो अध्यक्ष होता था उसे क्या कहा जाता था? तो उसे गंधर्व कहा जाता था। क्या कहा जाता था बच्चे? गणधर कहा जाता था, ठीक है। चलिए अब पॉइंट नंबर थ्री, इसका प्रमुख कार्य न्याय प्रदान करना था। यानी कि इस समय जो सत्ता होती थी, सॉरी, जो आपकी सभा थी उसका प्रमुख कार्य क्या था आपका? तो उसका प्रमुख कार्य न्याय प्रदान करना था। यानी कि लोगों को क्या करना था? तो न्याय प्रदान करना था। चलिए बच्चे अब हम समिति के बारे में बात करेंगे। तो समिति का पहला पॉइंट देख लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट में बच्चे यह जनता का प्रतिनिधित्व करती थी। देखिए बच्चे यह किसका प्रतिनिधित्व करती थी? तो यह जनता का प्रतिनिधित्व करती थी। इसका अध्यक्ष ईशान कहलाता था और इसके अध्यक्ष को क्या नाम दिया गया है? तो इसके अध्यक्ष को ईशान का नाम दिया गया है। और प्रमुख कार्य के बारे में बात करें यहाँ से तो राजा का निर्वाचन करना तथा उस पर नियंत्रण रखना इसका प्रमुख कार्य था। किसका बताइए बच्चे, किसका प्रमुख कार्य था? समिति का। किसका प्रमुख कार्य था? तो समिति का, है ना। तो बच्चे अब आप लोग यहाँ से सभा और समिति के बारे में अच्छे तरीके से जानकारी प्राप्त कर चुके हैं, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, है ना। और सी में क्या लिखा हुआ है? प्रमुख कार्य, है ना। तो राजा का प्रमुख कार्य क्या था? तो राजा का प्रमुख कार्य निर्वाचन करना तथा उस पर नियंत्रण रखना था। यानी कि उस समय के समाज में राजा का प्रमुख कार्य क्या था? तो सॉरी, यहाँ पे समिति के प्रमुख कार्य के बारे में बात करें तो समिति का प्रमुख कार्य क्या था? तो राजा का निर्वाचन करना और उस पर नियंत्रण रखना, है ना बच्चों। चलिए यानी कि समिति ही राजा का निर्वाचन करती थी और उस पर नियंत्रण रखने का कार्य करती थी। अब हम लोग यहाँ से पॉइंट नंबर सी विदथ के बारे में चर्चा कर लेते हैं। यह इस सभ्यता की सबसे प्राचीन संस्था थी, यानी कि वैदिक समाज की सबसे प्राचीन संस्था कौन सी? तो बच्चे कौन सी थी आपके यहाँ से? तो वो संस्था विदथ थी। कौन सी थी? विदथ थी, है ना। विदथ का प्रमुख कार्य क्या था? तो विदथ का प्रमुख कार्य सैनिक, असैनिक तथा धार्मिक कार्यों से संबंधित, यानी कि ये सैनिकों से संबंधित कार्य करते थे, असैनिकों से संबंधित कार्य करते थे और साथ ही साथ धर्म के संबंधित कार्य भी किया करते थे। चलिए अब हम लोग आर्यों की प्रशासनिक इकाई को बांटते हैं बच्चे। तो आर्यों की प्रशासनिक इकाई को कई भागों में बांटा गया है और हम लोग इसे बारी बारी से देखते हैं। बच्चों अब हम ऋग्वैदिक राजनीतिक संगठन को देखते हैं। तो उस समय जो राजनीतिक संगठन थी वो इन इकाइयों में बटी हुई थी। तो चलिए हम लोग विस्तार पूर्वक इन इकाइयों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे नीचे या निम्न स्तर की जो इकाई थी वो कुल थी, ठीक है। कुल को ही परिवार भी कहा जाता है। उसके बाद ग्राम, उसके बाद बीस और फिर जन। अब हम देखते हैं कि इनका स्वरूप कैसा था, इनका निर्माण कैसे हुआ था, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ से इन्हें कर्म अनुसार देख लेते हैं। तो कर्म के अनुसार देखते हैं तो सबसे छोटी इकाई कुल थी। इसके बाद कुलों से ग्राम का निर्माण होता था और कई ग्रामों से बीस का निर्माण होता था और कई बीसों के मिलने से जन का निर्माण होता था, है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि सबसे छोटी इकाई कुल या परिवार थी और सबसे बड़ी इकाई जन थी, ठीक है। तो इसे अगर हम कर्म अनुसार सजाएंगे बच्चे तो देखिए सबसे पहले कुल, उसके बाद आपका ग्राम, उसके बाद आपका बीस, है ना, और सबसे अंत में आपका जन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम जरा सा ये देख लेते हैं कि इनका निर्माण किनसे हुआ था। तो सबसे पहले हम यहाँ से कुल के बात करते हैं, ठीक है। तो देखिए कुल क्या थे, तो एक रक्त समूह के सदस्य कुल या परिवार कहलाते थे। यानी कि कुल या परिवार कौन थे, तो एक ही रक्त या एक ही परिवार के सदस्यों को या एक ही समूह को सदस्यों को कुल या परिवार कहा जाता था, ठीक है। उसके बाद आपका ग्राम, अनेक परिवारों का जो समूह था उससे आपका ग्राम का निर्माण होता था, या हम कह सकते हैं कि अनेक परिवारों के समूह को ग्राम कहा जाता था। इसे हम आज के परिप्रेक्ष्य में देखते हैं। देखिए बच्चे, आज भी जब हम समाज को देखते हैं तो हमारे समाज की जो सबसे छोटी इकाई है वह परिवार है, है ना। मान लेते हैं कि एक ग्राम में आपके कई सारे लोग रहते हैं, ठीक है, और उन लोगों से मिलकर एक परिवार भी बनता है आपका। जैसे मान लेते हैं कि एक गांव की जनसंख्या पाँच हज़ार है, है ना। अब वे पाँच हज़ार एक ही परिवार के सदस्य नहीं हो सकते हैं, ठीक है, वे अलग-अलग परिवारों के सदस्य होंगे। तो मान लेते हैं कि किसी परिवार में पाँच सदस्य है, किसी में दस है, किसी में आठ है, किसी में सात है, किसी में और भी संख्या ज़्यादा भी हो सकती है, ठीक है। तो ये जो पाँच लोगों का, छः लोगों का या सात लोगों का सदस्य होता है, इन्हें ही आपका कुल या परिवार कहते हैं, है ना, ठीक है। तो देखिए सबसे छोटी इकाई कौन सी हो गई? सबसे छोटी इकाई कुल या परिवार हो गई। और वर्तमान समय में भी सबसे छोटी इकाई कुल या परिवार ही है। और ठीक इसी तरीके से उस समय यानी कि वैदिक काल में भी सबसे छोटी इकाई कुल या परिवार ही थी। अब आप देखते होंगे कि कई परिवारों के मिलने से एक ग्राम का निर्माण होता है, यानी कि एक गांव का निर्माण होता है। जैसे मान लेते हैं कि किसी क्षेत्र विशेष में सौ परिवार के सदस्य रहते हैं, है ना। तो सौ परिवार के सदस्य को आपका ऐसे भौगोलिक क्षेत्र के अनुसार हम दर्शाएंगे वहाँ से, तो उन्हें एक नाम दिया जाएगा कि हाँ ये इस क्षेत्र में रहते हैं, ठीक है। तो अगर वे शहरी इलाके से दूर, भीड़ भाड़ से दूर इलाके में रहते हैं तो हम क्या कह देते हैं, उसे गांव कह देते हैं, ठीक है। अभी आप देख रहे होंगे बच्चे कि आपका कई परिवारों के मिलने से आपका गांव का भी निर्माण होता है और शहर का भी निर्माण होता है। लेकिन वैदिक काल में चूंकि शहरों का निर्माण नहीं हुआ था या उस समय शहर मौजूद नहीं थे, तो उस समय कुलों या परिवार के मिलने से क्या बनता था, तो ग्राम बनता था। तो सबसे छोटी इकाई कुल और उसके बाद उससे बड़ी इकाई क्या थी, तो ग्राम थी। परिवार का निर्माण कैसे होता था, तो एक ही रक्त समूह के कई सदस्यों के मिलने से परिवार या कुल का निर्माण होता था। और ग्राम का निर्माण कैसे होता था, तो कई परिवारों के मिलने से या कई परिवार जब एक ही स्थान पर इकट्ठा होकर निवास करते थे, अपने विभिन्न क्रियाकलाप को संपादित करते थे, तो उससे ग्राम का निर्माण होता था। हो गया, यानी कि हम कह सकते हैं कि अनेक परिवारों का समूह क्या कहलाता था, तो ग्राम कहलाता था। ठीक है बच्चे, चलिए अब उसके बाद कई ग्रामों, है ना, कई ग्रामों का समूह क्या कहलाता था, तो बीस कहलाता था। यानी कि कई ग्राम को जब मिला दिया जाता था तो उससे ग्राम से एक बड़ी इकाई का निर्माण हो जाता था और उसे बीस कहा जाता था। ठीक है, चलिए अब हम लोग जन की बात करते हैं। तो देखिए, कई बीसों को जब मिला दिया जाता था तो उससे जन का निर्माण होता था। यानी कि कह सकते हैं कि उस समय की सबसे बड़ी राजनीतिक संगठन कौन सी थी, तो वो आपकी जन थी। तो हम यहाँ से एक बार फिर से इसे अच्छे तरीके से समझ लेते हैं कि एक रक्त समूह के सदस्य जब मिलते थे तो उनसे मिलकर के कुल या परिवार का निर्माण होता था। ठीक इसी तरीके से अनेक परिवारों का समूह जब इकट्ठा होता था या जब मिलते थे तो उनसे ग्राम का निर्माण होता था। ठीक, कई ग्रामों का समूह जब इकट्ठे होते थे या कई ग्रामों का समूह जब एक साथ आते थे तो उससे बीस का निर्माण होता था और अनेक बीसों से जन का निर्माण होता था। और उसके बाद बच्चे आप ये भी ध्यान रखेंगे कि उत्तर वैदिक काल के बाद जो है आपका महाजनपद काल आता है और महाजनपद काल का निर्माण जो है वो अनेक जनों के मिलने से हुआ है, है ना। यानी कि छोटी-छोटी इकाइयाँ मिलकर यहाँ पर क्या कर रही है, तो बड़ी-बड़ी इकाइयों का निर्माण कर रही है। चलिए अब हम इसकी विशेषता को देख लेते हैं। तो देखिए, राजनैतिक संगठन की सबसे छोटी इकाई या लघुत्तम इकाई कौन सी है थी, तो इसकी सबसे छोटी इकाई या लघुत्तम इकाई कुल या परिवार थी। ठीक है, और सबसे बड़ी इकाई कौन सी, तो सबसे बड़ी इकाई जन थी। ठीक है बच्चे, याद रखेंगे। और यही जब महाजनपद काल में हम प्रवेश करेंगे तो वहाँ पर हम देखेंगे कि सबसे छोटी इकाई कुल या परिवार थी और सबसे बड़ी इकाई महाजनपद हो जाती है। ठीक है, लेकिन उसकी चर्चा हम आगे की क्लास में करेंगे। अब यहाँ से हम इन इकाइयों के प्रमुखों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। जैसे देखते हैं कि इन इकाइयों के प्रमुखों को क्या-क्या नाम दिया गया है। तो कुल या परिवार के प्रमुख को या मुखिया को या सबसे बड़े व्यक्ति कह सकते हैं जो थे वे कौन थे, तो वे कुलप होते थे, है ना। यानी कि परिवार का जो सबसे प्रमुख व्यक्ति होते थे वे कौन होते थे, तो वे कुलप होते थे। यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि पिता होते थे, है ना। हम इसे कुलप कहें या फिर पिता कहें, दोनों का अर्थ एक ही होता है। ठीक है बच्चे, चलिए अब इसके बाद हम ग्राम के बारे में बात करते हैं। तो ग्राम का प्रमुख ग्रामिनी हुआ करता था, है ना। ग्राम के प्रमुख कौन होते थे, ग्रामणी हुआ करते थे। यानी कि पूरे ग्रामवासी मिलकर एक व्यक्ति का चयन करता था और वो व्यक्ति ही गांव का संचालन करता था। मान लिया जाए कि किसी प्रकार की अगर विपदा आती थी, किसी प्रकार की आवश्यकता होती थी, तो उस परिस्थिति में वो जो ग्रामीण होता था, जिसका चयन आपका लोगों के द्वारा किया जाता था, वो व्यक्ति ही सारे गांव की अगुवाई करता था या फिर उनकी समस्याओं का निराकरण करता था। ठीक है, चलिए अब इसके बाद बीस, तो बीस के प्रमुख को क्या कहते हैं? बीस के प्रमुख को बीसपति कहते हैं। क्या कहा जाता है बच्चे? बीसपति। और इसी तरीके से जन के प्रमुख को जनपति या राजा कहा जाता था। ठीक है, और इसके लिए उसमें राजन शब्द का भी प्रयोग किया जाता था। तो ध्यान रखेंगे बच्चे आप यहाँ से कि जन के प्रमुख को क्या कहा जाता था? तो जन के प्रमुख को राजन या राजा या जनपति कहा जाता था। और ये जो है उस पूरे क्षेत्र का, या फिर ये कह सकते हैं कि पूरी राजनैतिक संगठन जो इकाई थी आपकी, उसका सबसे प्रमुख व्यक्ति आपका होता था। लेकिन हमने राजा के बारे में आपको पहले भी बताया है कि राजन उस समय जो होता था आपका, वह युद्ध का नेता होता था, यानी कि युद्ध में वो अगुवाई करता था। उससे बहुत ज़्यादा शक्तियाँ क्या थी या बहुत ज़्यादा अधिकार क्या थे, वे प्रदान नहीं किए गए थे। वो सारे अधिकार उस समय आम जनता के पास ही थी। वो सिर्फ युद्ध का नेता होता था, लेकिन भूमि पर उसका कोई नियंत्रण या कोई अधिकार जो है वह नहीं होता था। तो बच्चे उम्मीद है कि आप लोग को ऋग्वैदिक राजनैतिक संगठन अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम बच्चे उत्तर वैदिक काल को देखते हैं। ठीक है, तो देखिए हमने आपको पहले भी बताया था कि उत्तर वैदिक काल का जो कालखंड है वो 1000 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व के मध्य है, है ना। यानी कि इस काल को कब से कब तक रखा गया है, तो इस काल को 1000 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व के बीच में रखा गया है। बच्चे इसके बारे में हम पिछले दो क्लास में भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा कर चुके हैं। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब उत्तर वैदिक काल कहते किसे हैं, तो अथर्ववेद, सामवेद एवं यजुर्वेद की रचना काल को उत्तर वैदिक काल कहते हैं, है ना। यानी कि जिस काल में यजुर्वेद, सामवेद एवं अथर्ववेद की रचना की गई, उसी काल को उत्तर वैदिक काल के नाम से जानते हैं। और आपको ये भी ध्यान में होगा कि जिस काल में ऋग्वेद की रचना की गई उस काल को हम लोग ऋग्वैदिक काल कहते हैं। या फिर ये कह सक-, कह सकते हैं कि उत्तर वैदिक काल के पहले के काल को पूर्व वैदिक काल या ऋग्वैदिक काल कहा जाता है। ठीक है, चलिए तो अब हम यहाँ से उत्तर वैदिक काल के बारे में बारी बारी से जानकारी प्राप्त करते हैं। यानी कि इस काल के बारे में हम लोग सामाजिक जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, धार्मिक जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और राजनैतिक जीवन के बारे में भी जानकारी प्राप्त करेंगे और इसी के साथ साथ इस समय के लोगों की आर्थिक स्थिति के बारे में भी चर्चा करेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ से बात करते हैं सामाजिक जीवन की। तो बच्चे पॉइंट नंबर फर्स्ट, स्त्रियों की दशा में पतन हुआ, है ना। यानी कि देखिए उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की दशा में क्या हो गया, तो पतन हो गया। यानी कि उत्तर वैदिक काल एक ऐसा कालखंड रहा बच्चे जिसमें स्त्रियों की दशा में सुधार नहीं हुआ, ठीक है, और उसका विकास भी नहीं हुआ, बल्कि उसके स्थान पर क्या था, तो उसका पतन हो गया, है ना। यानी कि हुआ क्या आपका, तो इस काल में स्त्रियों को वैसे बहुत सारे अधिकार उनसे वापस ले लिए गए जो कि ऋग्वैदिक काल में प्रदान किए गए थे, और इसके अलावे उन्हें किसी प्रकार के अन्य अधिकार भी प्रदान नहीं किए गए। जैसे बच्चे फॉर एग्जांपल आपके ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों को शिक्षा प्राप्ति का अधिकार था, ठीक है, इसके अलावा यज्ञ में वो भाग ले सकते थे, वे विदुषी का कार्य भी किया करते थे। लेकिन उत्तर वैदिक काल में जो है इन सभी में कटौती कर दी गई, है ना। यानी कि यहाँ पे बहुत कम स्त्रियाँ जो है वो शिक्षा को प्राप्त कर सकती थी, वे विदुषी भी बहुत कम हुआ करती थी, एवं अन्य विभिन्न प्रकार के जो क्रियाकलाप होते थे उसमें भी स्त्रियाँ काफ़ी कम भाग लिया करती थी। तो इससे हुआ क्या कि स्त्रियों की दशा में पतन हो गया, है ना। यानी कि उनका जो विकास होना चाहिए था वो विकास ना होकर के उनका पतन हो गया, यानी कि उनकी स्थिति जो है कहीं ना कहीं समाज में कमजोर होती चली गई। चलिए अब पॉइंट नंबर टू, वर्ण व्यवस्था कर्म आधारित ना होकर जन्म आधारित हो गया। देखिए बच्चे, इसके पहले हम आपको सैंधव घाटी सभ्यता में बता चुके हैं कि उस समय वर्ण व्यवस्था का उदय हुआ और उस समय कर्म के आधार पर वर्ण तय किए जाते थे। ठीक इसी तरीके से हमने आपको पूर्व वैदिक काल में भी बताया कि पूर्व वैदिक काल में भी कर्म के आधार पर ही वर्ण तय किए जाते थे या निर्धारित किए जाते थे, लेकिन कहीं ना कहीं वहाँ पे भी शुरुआत हो चुकी थी, ठीक है। और इसने कठोरतम रूप कब ग्रहण कर लिया आपका, तो इसने कठोरतम रूप उत्तर वैदिक काल में ग्रहण कर लिया। यानी कि उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था जो है ये कर्म आधारित ना होकर कैसे हो गई, तो जन्म आधारित हो गई। यानी कि अब व्यक्ति जिस प्रकार का कर्म करता था तो जाति या वर्ण जो है उसके आधार पर निर्धारित नहीं होने लगा, बल्कि उसका जन्म जिस जाति या वर्ण में होता था व्यक्ति उसी जाति या वर्ण का होकर रह जाता था। यानी कि मान लेते हैं कि किसी व्यक्ति का जन्म ब्राह्मण वर्ण में हुआ है ना, किसमें हुआ? ब्राह्मण वर्ण में। तो बच्चे वह ताउम्र यानी कि जिंदगी भर किसका होकर रह गया या कौन से वर्ण का ही होकर रह गया, तो वो आपका ब्राह्मण का ही। ठीक इसी तरीके से जिसका जन्म शूद्र में हुआ वह हमेशा के लिए या उसकी आगे आने वाली पीढ़ियां भी वो शूद्र वर्ण की ही होकर रह गई। यानी कि उसका जन्म अगर शूद्र में हुआ है तो वो अब हमेशा के लिए शूद्र में ही रहेंगे, चाहे वो किसी प्रकार का भी कर्म करते हो, चाहे वो क्षत्रिय का कार्य कर रहे हों या फिर ब्राह्मण का कार्य, विदुषी या ब्राह्मण का कार्य कर रहे हों या फिर आपका वैश्य का कार्य कर रहे हों, ठीक है, उनकी वर्णिक व्यवस्था में कोई परिवर्तन नहीं है। तो इससे ये स्पष्ट होता है कि उत्तर वैदिक काल में जो वर्ण व्यवस्था था वह अपना कठोरतम रूप ग्रहण कर चुका था, धारण कर चुका था और ये कर्म आधारित ना होकर जन्म आधारित हो गया, ठीक है। और यही से कहीं ना कहीं समाज के एक विभाजन की रूपरेखा जो है वो पूर्णतः तैयार हो गई, क्योंकि इसके कारण जो है समाज के सभी धड़े जो थे, सभी वर्ण जो थे, सभी जातियां जो थी, वह धीरे-धीरे आपकी अलग-अलग होती चली गई और इससे उनके बीच में दूरियां आती चली गई, क्योंकि इसके कारण कहीं ना कहीं समाज के कुछ वर्णों का, कुछ वर्गों के अधिकारों का हनन किया गया और उसके अपेक्षा कुछ वर्ग को इसका विशेष फायदा हुआ। तो ये सारी स्थितियां उत्तर वैदिक काल में ही उत्पन्न हो गई थी, जिसे हम लोग आज भी वर्तमान समय में स्पष्ट तौर पर देख सकते हैं। ठीक है बच्चे, चलिए अब हम इस समय के धार्मिक सॉरी धार्मिक जीवन से पहले हम लोग यहाँ से गोत्र के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए बच्चे, गोत्र नामक संस्था का उदय कब हुआ? तो गोत्र नामक संस्था का उदय इसी उत्तर वैदिक काल में हुआ था। ठीक है, चलिए अब हम धार्मिक जीवन के बारे में बात करते हैं। तो धार्मिक जीवन के तहत हम लोग पॉइंट नंबर फर्स्ट को देखते हैं। पॉइंट नंबर फर्स्ट क्या है बच्चे, समझते हैं इसे। उत्तर वैदिक काल में इंद्र के स्थान पर सर्वाधिक प्रिय देवता प्रजापति हो गए। अब देखिए, अब हमने आपको जब ऋग्वैदिक काल बताया था तो उस समय हमने आपको बताया था कि ऋग्वैदिक काल के सर्वप्रमुख देवता कौन थे? तो ऋग्वैदिक काल के सर्वप्रमुख देवता इंद्र थे, है ना। और ऋग्वेद में सर्वाधिक श्लोकों की रचनाएं उनके लिए ही की गई है। कुल 250 ऋचाएं या श्लोक जो है उनके लिए लिखी गई है। तो इससे ये स्पष्ट हो जाता है कि उस समय के सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता जो थे वे कौन थे? वे इंद्र थे। लेकिन उत्तर वैदिक काल में इंद्र के स्थान पर प्रजापति, हम लोग ब्रह्मा भी कह सकते हैं, है ना। तो प्रजापति थे वे सर्वप्रमुख देवता हो गए, यानी कि इंद्र का स्थान किसने ले लिया? तो इंद्र का स्थान प्रजापति ने ले लिया। और यहाँ पे आप एक बात और भी ध्यान रखेंगे बच्चे, हमने आपको तीन समितियों के बारे में बताया है, है ना, सभा, समिति एवं विधत। तो वेदों में सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। इससे ये स्पष्ट हो जाता है या प्रमाणित होता है कि सभा एवं समिति कितनी महत्वपूर्ण संस्था उस समय की हुआ करती थी और प्रजापति भी जो है उनका कितना प्रमुख स्थान उत्तर वैदिक काल में हो गया था। ठीक है, पॉइंट नंबर टू, समाज में ब्राह्मणों का प्रभुत्व काफी बढ़ गया। बच्चे अब देखिए, इस समय यानी कि उत्तर वैदिक काल में ब्राह्मणों का प्रभुत्व काफी ज्यादा बढ़ गया और इसके कारण हुआ क्या कि अन्य जो वर्ण थे जैसे आपका क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इनकी स्थिति में कमी होती चली गई या फिर इनके विकास में कहीं ना कहीं कमी हुई, बाधाएं उत्पन्न हुई और इनका कुछ पतन हुआ, है ना। और ये पतन जो है आगे आने वाले समय में भी जारी रहा था और इसी कारण से आपका ये जो सनातन धर्म था या हिंदू धर्म था आपका, या फिर ये जो वैदिक काल या वैदिक सभ्यता थी, आगे चल कर के इसका भी विभाजन आपका हो जाता है। यानी कि ये सभ्यता ही क्या थी, इस सभ्यता से ही आपकी अन्य जो थे वो सभ्यताएं आपकी निकल करके चली आती है, हिंदू धर्म से ही अन्य धर्म निकल कर चले आते हैं। तो ये कहीं ना कहीं हमारे हिंदू धर्म में जो कर्मकांड थे, जो कुरीतियां व्याप्त थी, ये उसके कारण उत्पन्न हुई थी, ठीक है। और ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि समाज में एक विशेष वर्ग का प्रभुत्व बढ़ा था, ठीक है, और उनके द्वारा कुछ ऐसे कार्य किए गए, कुछ ऐसे नियम निर्धारित किए गए जिसके कारण जो है उस समय का समाज जो है वो धीरे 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 वो आपका विभाजित होता चला गया था, ठीक है। और इसी समय एक बात याद रखेंगे कि उत्तर वैदिक काल में ही कर्म कांडों में क्या हो गई आपकी, यहाँ से वृद्धि हो गई थी, ठीक है। चलिए अब पॉइंट नंबर थ्री, सिंधु के स्थान पर प्रमुख नदी सरस्वती होगी। बच्चे आप ध्यान रखेंगे कि ऋग्वैदिक काल में सर्वप्रमुख नदी कौन सी थी? तो ऋग्वैदिक काल में सर्वप्रमुख नदी सिंधु थी, क्योंकि शुरुआती दौर में आपका इसी नदी के किनारे ये सभ्यता विकसित हुई। लेकिन उत्तर वैदिक काल तक आते आते जो है सर्वप्रमुख नदी कौन सी हो गई? तो सरस्वती हो गई। और इसका वर्णन वेदों में कई बार किया गया है। पॉइंट नंबर फोर, गायों को अधन्या की श्रेणी में रखा गया, यानी कि गायों को क्या कहा जाता था? अधन्या कहा जाता था, या उन्हें अधन्या पशु की श्रेणी में रखा गया। क्यों? क्योंकि ऋग्वैदिक का, सॉरी, वैदिक काल के लोगों का मानना था कि गाय हमारे लिए पूजनीय है, ठीक है, तो इसकी हत्या नहीं की जानी चाहिए। इसके अलावा इसके आर्थिक कारण भी थे। देखिए, हमने आपको ऋग्वैदिक काल में भी बताया था कि गौधन या गाय जो थी वह धन का एक प्रमुख स्रोत था आपका, ठीक है। तो इसके कारण भी ये सिद्धांत दिया गया या बनाया गया आपका यहाँ से कि गौ की हत्या जो है वो नहीं की जानी चाहिए, ठीक है। तो इसके आपके धार्मिक कारण भी थे और इसके आपके आर्थिक कारण भी थे, ठीक है। और राजनैतिक तो थे ही, क्योंकि उस समय के जो अधिकांश युद्ध हुआ करते थे, वैदिक काल में जो भी युद्ध हुआ करते थे आपसी कबीलों के बीच में, तो वो गौधन को लेकर ही हुआ करते थे। यानी कि गौ जो है आपका वो धन का स्वरूप था। उस समय जमीन के टुकड़े का कोई महत्व नहीं था, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो वहाँ पे धन का क्या स्वरूप माना गया था? तो गौ को माना गया था, और गौ के लिए ही कबीलों के बीच में लड़ाइयाँ हुआ करती थी। जिस कबीले के पास जितनी ज़्यादा गौ हुआ करते थे वह कबीला उतना ही ज़्यादा शक्तिशाली माना जाता था, ठीक है, क्योंकि वो उस समय धन का एक स्वरूप था। अब बच्चे, अब हम राजनीतिक जीवन के बारे में बात करते हैं। तो देखिए बच्चे, सभा और समिति का प्रभाव कम हो गया, यानी कि उत्तर वैदिक काल में सभा एवं समिति का प्रभाव कम हो गया, ठीक है। तो जब सभा एवं समिति का प्रभाव कम हो गया तो किसी ना किसी का तो प्रभाव बढ़ेगा। तो स्वाभाविक सी बात थी कि जब सभा एवं समिति का प्रभाव कम हुआ तो राजा का प्रभाव क्या हो गया? राजा का प्रभाव बढ़ गया, यानी कि राजा के प्रभुत्व में क्या हो गई? उसके प्रभुत्व में वृद्धि हो गई। पहले यानी कि ऋग्वैदिक काल में जो राजा सिर्फ युद्ध का नेता होता था, सिर्फ युद्ध की अगुवाई करती थी, उसका जमीन पर कोई अधिकार नहीं होता था। अब यहाँ पर वो युद्ध का नेता होने के साथ ही साथ उसका आधिपत्य जमीन पर भी हो गया है ना, यानी कि जमीन या क्षेत्र जो था वो भी उसके ही तहत आने लगा। और इसी के साथ साथ एक और चीज यहाँ पे विकसित हुई, वो क्या थी? तो वह राजा का पद वंशानुगत होना था आपका, है ना, यानी कि यहाँ पे राजा का पद जो है वह वंशानुगत हो गया। कहने का मतलब क्या है कि वंश के अनुसार ही राजा का निर्धारण होने लगा। जैसे मान लेते हैं कोई क्षेत्र आपका उस समय था, ठीक है, चलिए भरत जनपद को हम यहाँ से मान के चलते हैं। तो भरत जनपद तो जो था, तो शुरुआती यानी कि ऋग्वैदिक काल की अगर बात करें हम यहाँ से, तो उस समय भरत जनपद में राजा का चयन जो होता था वो जनता के द्वारा होता था। लेकिन उत्तर वैदिक काल में क्या हुआ कि भरत जनपद के राजा का चयन जनता के द्वारा ना होकर स्वयं के द्वारा होने लगा। तो स्वयं के द्वारा कैसे? तो राजा का पुत्र ही राजा बनेगा, ये सिद्धांत उस समय लाया गया है ना। तो इसका मतलब ये है कि अब जो है यहाँ पे पहले राजा का पद चूंकि आपका जनता के द्वारा चुना जा रहा था तो वो लोकतांत्रिक लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था थी आपकी। लेकिन जैसे ही ये बात आपकी आ गई, आपकी या ये मान्यता बनी आपकी कि राजा का पुत्र ही राजा बनेगा, तो वहाँ पे लोकतंत्र समाप्त हो गया और उसके स्थान पर किसकी उत्पत्ति हो गई? तो उसके स्थान पर राजतंत्र की उत्पत्ति हो गई। यानी कि पूर्व वैदिक काल में कहा जाएगा कि लोकतांत्रिक शासन प्रणाली थी, तो वही उत्तर वैदिक काल में कौन सी प्रणाली विकसित हो गई? तो उत्तर वैदिक काल में राजतंत्रात्मक शासन प्रणाली विकसित हो गई। और ये दर्शाता है कि शासन का स्वरूप जो है वो यहाँ से कठोर होना आरंभ हो गया था। ठीक है बच्चे, और इसी के साथ साथ जो राजा हुआ करते थे उन्होंने अपनी सहायता के लिए या जन का संचालन करने के लिए कई सारे पदों को गठित किया, लेकिन उन पर पूर्ण रूपेण अधिकार जो होता था वह राजा का ही होता था। तो इन सभी तथ्यों से यह प्रमाणित हो जाता है कि उस समय की शासन व्यवस्था जो थी वो भी कठोर रूप धारण कर चुकी थी, है ना। और एक तरीके से कह सकते हैं कि पूरा का पूरा समाज जो है वह आपका परिवर्तित हो गया था। अब इसके बाद बच्चे आर्थिक जीवन है, तो आर्थिक जीवन में जो विशेषताएं आपकी पूर्व वैदिक काल की थी वही विशेषताएं आपकी उत्तर वैदिक काल की भी है। इसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन आपका नहीं आया, इसमें बहुत ज़्यादा सुधार नहीं हुए थे, ठीक है। चलिए बच्चे अब हम आगे बढ़ते हैं और इस सभ्यता के महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो पॉइंट नंबर फर्स्ट, ऋग्वेद में उल्लिखित सभी नदियों में सरस्वती सबसे पवित्र तथा सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है, है ना। यानी कि ऋग्वेद में जितनी सारी नदियों का उल्लेख किया गया है उन सभी नदियों में सबसे प्रमुख और पवित्र किसे माना गया है? तो सबसे प्रमुख और पवित्र सरस्वती नदी को माना गया है, ठीक है। हालांकि आप ये ध्यान रखेंगे बच्चे कि पूर्व वैदिक काल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी सिंधु थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी सरस्वती हो गई, ठीक है। लेकिन ओवरऑल अगर हम पूरे वैदिक काल के बारे में बात करें तो पूरे वैदिक काल में जो सबसे पवित्र मानी गई है और जो सबसे महत्वपूर्ण नदी भी मानी गई है आपकी, ठीक है, वो सरस्वती को माना गया है, ठीक है। और इसी के साथ साथ ये भी कहा जाता है कि वैदिक सभ्यता का जो ये उदय हुआ था ये मुख्य रूपेण सिंध सरस्वती नदी के किनारे हुआ था। लेकिन बच्चे पूर्व वैदिक काल में जब हम देखते हैं तो ये कहीं ना कहीं आपका सिंधु नदी के किनारे भी अवस्थित था, ठीक है। हालांकि अगर वर्तमान समय के बारे में बात करें तो वर्तमान समय में सरस्वती नदी विलुप्त हो चुकी है, लेकिन कई सारे वैज्ञानिक, इतिहासकार, भूगोलवेत्ता, अनुसंधानकर्ता अनुसंधानकर्ता इसके शोध में लगे हुए हैं और वे सरस्वती नदी की तलाश कर रहे हैं। यानी कि जो सरस्वती नदी सूख चुकी है, ठीक है, उसकी धाराएं कहाँ से कहाँ प्रवाहित होती थी, उसका विस्तार क्षेत्र किस किस क्षेत्र में कहाँ से कहाँ तक था, इन सारे तथ्यों को वे खोज रहे हैं, ठीक है। चलिए अब हम पॉइंट नंबर टू देखते हैं। ऋग्वेद में सबसे अधिक बार उल्लेख सिंधु नदी का किया गया है, गंगा नदी का उल्लेख एक बार तथा यमुना का उल्लेख तीन बार किया गया है। तो बच्चे आप ध्यान देंगे कि ऋग्वेद में सबसे अधिक बार उल्लेख सिंधु नदी का किया गया है, ठीक है, और उसके बाद जो है आपका सरस्वती नदी का। लेकिन हम यहाँ से गंगा नदी के बारे में भी बात करते हैं। आज वर्तमान समय में देखते हैं तो भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी किसे मानी जाती है, तो भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी गंगा को माना जाता है, है ना। लेकिन इसका वर्णन ऋग्वेद में सिर्फ एक बार किया गया है, यानी कि पूरे ऋग्वेद को जब हम देखते हैं तो उसमें सिर्फ एक ही बार गंगा शब्द का इस्तेमाल किया गया है और यमुना का उल्लेख तीन बार किया गया है, ठीक है। पॉइंट नंबर थ्री, उत्तर वैदिक काल में आर्य लोग पंजाब से कुरुक्षेत्र अर्थात गंगा यमुना दोआब में फैल गए, है ना। यानी कि उत्तर वैदिक काल में बच्चे ये आर्य लोग जो थे यह पंजाब से कुरुक्षेत्र, है ना, अर्थात गंगा यमुना दोआब में फैल गए। यानी कि पहले जो है ये आपके कहाँ थे, तो पहले आपका डायरेक्शन वाइज यहाँ पे मौजूद थे, है ना। लेकिन उत्तर वैदिक काल में ये लोग कहाँ पे आ गए, तो ये लोग इस क्षेत्र में, यानी कि ये जो गंगा यमुना का दोआब क्षेत्र था या कुरुक्षेत्र जिसे भी हम कह सकते हैं, ठीक है, तो ये यहाँ पे फैल गया था या फिर विस्तृत हो गया था। यानी कि इन्होंने अपनी सभ्यता का विस्तार किया, अपने क्षेत्र का विस्तार किया और शुरुआती दौर में ये पंजाब में जो थे वहाँ से निकलकर ये गंगा यमुना दोआब क्षेत्र में प्रवेश कर गए थे। पॉइंट नंबर फोर, उत्तर वैदिक काल में ही विशाल राज्यों की स्थापना हुई। यानी कि विशाल राज्यों की स्थापना कब हुई आपकी? तो उत्तर वैदिक काल में ही हुई। लेकिन विशालतम राज्यों की स्थापनाएं कब हुई थी? तो विशालतम राज्यों की स्थापनाएं आपकी इस काल के बाद जो महाजनपद काल आपका आता है वहाँ पर हुई थी। अभी हमने इसकी राजनैतिक संरचना को आपको समझाया कि किस तरीके से राजनैतिक संरचना या संगठन का निर्माण हुआ था। तो यहाँ पे चूंकि जनपद आपके राज्य थे, तो इसके बाद जो है आपका राष्ट्रों का निर्माण यानी कि महाजनपदों का निर्माण हुआ, और महाजनपद का निर्माण जो है आपका वो महाजनपद काल में यानी कि उत्तर वैदिक काल के बाद में होता है, लेकिन उसकी प्रक्रिया कहीं ना कहीं यहाँ से आरंभ हो चुकी थी। पॉइंट नंबर फाइव, उत्तर वैदिक काल में ही सर्वप्रथम लोहे का प्रयोग हुआ। और बच्चे आप लोग ये ध्यान में रखेंगे कि उत्तर वैदिक काल में ही सबसे पहले लोहे का प्रयोग हुआ था, यानी कि लोहे की खोज जो है कौन से काल में की गई आपकी? तो उत्तर वैदिक काल में की गई। देखिए यहाँ पे एक चीज़ और भी ध्यान रखेंगे, ये भारत के संदर्भ में है, ऐसा नहीं कि ये पूरे विश्व के संदर्भ में नहीं, ये चूंकि भारतीय सभ्यता के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर रहे हैं तो भारतीय संदर्भ में हम देखते हैं तो सबसे पहले कौन से सभ्यता में लोहे की खोज हुई या लोहे का प्रयोग किया गया था आपका यहाँ से, तो वो उत्तर वैदिक काल में किया गया था। अगर हम वैश्विक संदर्भ में देखेंगे तो वैश्विक संदर्भ में किसी और सभ्यता में या कहीं और भी इसका प्रयोग हो रहा होगा या इसके बाद हुआ होगा, स्पष्ट प्रमाण इसके कहीं भी नहीं मिल पाते हैं। क्यों नहीं? क्योंकि इतिहास में बच्चे हमेशा ये कहा गया कि इतिहास का वर्णन कभी सटीक नहीं किया जा सकता है, वो पुरातात्विक साक्ष्यों या साहित्यिक साक्ष्यों के आधार पर अनुमानतः निर्धारित किया जाता है या लिखा जाता है या वर्णित किया जाता है। तो इस दृष्टिकोण से अगर देखेंगे तो इसकी खोज सबसे पहले कहाँ हुई थी, इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा कंट्राडिक्शंस है। लेकिन अगर हम भारत के संदर्भ में बात करेंगे तो भारत में उत्तर वैदिक काल में ही सबसे पहले लोहे का प्रयोग हुआ था। तो बच्चे ये हम लोग कौन सी सभ्यता के बारे में बात कर रहे थे? ये हम लोग वैदिक सभ्यता के बारे में बात कर रहे थे। हमने काफ़ी विस्तार पूर्वक इसके बारे में पढ़ाई की और बच्चे उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को ये सभ्यता अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। बच्चे आप इस वीडियो को एक बार नहीं बल्कि दो तीन बार देखने का प्रयास करें, ठीक है। आप जितनी ज़्यादा बार देखेंगे उतना ही अधिक आपको अच्छे तरीके से ये सारी चीज़ें समझ में आएगी। और बच्चे आप लोग के लिए इतनी जानकारी काफ़ी है, इससे ज़्यादा जानकारी की आवश्यकता आपको फ़िलहाल नहीं है। ज़्यादा जानकारी वो आपका आगे की क्लास में होगी, जब आप कंपटीशंस की तैयारी करेंगे बच्चे तो वहाँ पर इसके बारे में और भी ज़्यादा विस्तार से आपको पढ़ना है, लेकिन उसकी आवश्यकता अभी आपको नहीं है। अभी आपको सीमित चीज़ों को ही पढ़ना है ताकि आप एग्जाम्स को क्वालिफाई कर सकें, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको मेरिट के अलावा एग्ज़ाम भी क्वालिफाई करने हैं बच्चे, और चूँकि समय आपके पास कम होता है इसलिए आपका सिलेबस जो है वो उसी अनुसार चलेगा और आपके टॉपिक जो हैं वह आपके उसी तरीके से चलेंगे। तो बच्चे उम्मीद है कि आप लोग इस वीडियो को देखेंगे और इसे अच्छे तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। चलिए बच्चे, तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। और हाँ बच्चे, आप लोगों से एक बात करनी है। आप लोगों को कुछ दिन पहले मैंने एक लिंक दिया था और कहा था बच्चे कि आप इसे सब्सक्राइब कर देंगे ताकि मैं जब ऑनलाइन क्लास लूँ तो आपके पास वो वीडियो पहुँच सके। लेकिन बच्चे कुछ कारणों की वजह से ऑनलाइन क्लास पॉसिबल नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है, यानी कि लाइव क्लास हम नहीं ले पा रहे हैं। तो बच्चे आप लोग एक काम करेंगे कि मैं इस वीडियो को उसी लिंक पे शेयर कर दूंगा और आप लोग जो है वहीं से इस वीडियो को देखेंगे बच्चे और इसे अच्छे तरीके से समझेंगे। मेरी जितनी वीडियो होगी बच्चे वह आपको नीचे जो लिंक दिया जा रहा है या जिसके माध्यम से मैं ये वीडियो भेज रहा हूँ, ठीक है, उसी लिंक पे आपको मेरी सारी वीडियो मिल जाएगी बच्चे। तो आप लोग उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे बच्चे, और सब्सक्राइब करने के लिए नीचे जो लाल बटन है आपका उसे एक बार प्रेस कर देंगे, ठीक है बच्चे। और बाकी जो है विशेष जानकारी वो आपको व्हाट्सएप के माध्यम से मिलती रहेगी और इसी के साथ साथ आपका जो पीडीएफ है वो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा, यानी कि एसएसटी वाले ग्रुप पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो बच्चे आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मैं अगर कभी लाइव क्लास आऊँगा लूँगा बच्चे तो इसी चैनल के ऊपर लूँगा और जितनी भी वीडियो भी मेरी आएगी वो आपको इसी चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो बच्चे आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।